इस्लामियात जमात पंजम। जी अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम इस्लामियात का टॉपिक रोज़े की मुआशरती अहमियत के बारे में पढ़ेंगे। लास्ट टाइम हमने रोज़े का तारुफ़ और उसकी अहमियत और फजीलत के बारे में पढ़ा। अब हम रोज़े की मुआशरे में क्या अहमियत है उसके बारे में पढ़ेंगे। <clears throat> इंसान रोज़े की हालत में सारा दिन भूखा प्यासा रहता है। ऑब्वियसली तमाम इंसान मुसलमान जो हैं जब रोज़ा रखते हैं तो सारा दिन भूखे प्यासे रहते हैं जब तक रोज़ा इफ्तार नहीं होता। इसलिए रोज़ा रखने की वजह से इंसान के दिल में दूसरों की भूख और प्यास का एहसास पैदा होता है। बिल्कुल जब इंसान खुद भूखा और प्यासा रहेगा तो उसको दूसरों की भूख और प्यास का एहसास होगा। गरीबों, मुहताजों और माली तौर पर कमज़ोर लोगों के साथ हमदर्दी, इसार और मोहब्बत पैदा होती है। रोज़े की वजह से मुआशरे के अफराद में क़ुव्वत बर्दाश्त, वक़्त की पाबंदी, ग़ीबत से इज्तिनाब और परहेज़गारी के औसाफ़ पैदा होते हैं। बिल्कुल जो जो शख्स रोज़ा रखता है उस उसकी वजह से <clears throat> उसके अंदर क़ुव्वत बर्दाश्त आती है। कैसे कैसे जैसे आप रोज़ा रखते हैं और आप उसको कुछ खा पी नहीं सकते, आपको भूख भी लगती है, आपको प्यास भी लगती है, लेकिन आप अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर इन सब चीज़ों से इज्तिनाब करते हैं तो आपके अंदर क़ुव्वत बर्दाश्त पैदा होता है। वक़्त की पाबंदी, जब आप रोज़े जो है वो उसको एक टाइम के मुताबिक अफ्तार करेंगे, उसको रखेंगे, खोलेंगे, तो फिर आपको वक़्त की पाबंदी का एहसास भी पैदा होगा और आप उसके आपके अंदर वो सिफ़त भी पैदा होगी। ग़ीबत से इज्तिनाब, रोज़े की हालत में आप लोग जो तमाम मुसलमान जो क्या करते हैं, ग़ीबत नहीं करते, उससे बचते हैं, उससे रोकते हैं, रुकते हैं। क्या रोज़े की हालत में वो दूसरों की चुगली ग़ीबत नहीं कर सकते, वो तमाम बुराई जो कि मना की गई है वो बिल्कुल भी रोज़े की हालत में नहीं करते, उसे इज्तिनाब करते हैं। और परहेज़गारी के औसाफ़ पैदा होते हैं। हम हम हर उस चीज़ से परहेज़ करते हैं जो जिन चीज़ों का जो है वो हमें मना किया गया है। माह रमज़ान मुबारक में मुसलमान कसरत से मसाजिद का रुख करते हैं और एक दूसरे के मुआशरती मसाइल से आगाह होकर इनका हल तलाश करते हैं। बिल्कुल जी, रमज़ान के महीने में तमाम मुसलमान जो है वो नमाज़ की पाबंदी करते हैं, तरावीह पढ़ते हैं, ख़ुतबात सुनते हैं जुमातुल विदा के। तो इस इसी तरह जब उनका ऑटोमेटिकली जो मसाजिद मसाजिद की तरफ रुख है वो ज़्यादा होता है, तो मस्जिदों की तरफ कसरत से जब मुसलमान जाएंगे तो ऑटोमेटिकली दूसरों के मसाइल से आगाह होंगे और फिर उनका हल भी तलाश करेंगे। अब है रोज़े के फ़वाइद के बारे में। रोज़ादार छोटी बड़ी बुराइयों से बचा रहता है, यानी कि रोज़े की हालत में इंसान कोई भी बुराई नहीं करता, उससे बचने की कोशिश करता है। सारा दिन भूखा प्यासा रहने से रोज़ेदार को गरीब और नादार लोगों की भूख का एहसास होता है। बिल्कुल एक दूसरे से हमदर्दी का जज्बा उजागर होता है।
रोज़ा रखने से इंसान की सेहत बेहतर होती है और बहुत सी बीमारियों से बचा रहता है। बिल्कुल रोज़ा रखने से इंसान की जो सेहत है वो बिल्कुल ठीक हो जाती है और उसको बीमारियां भी नहीं लगती। रमज़ान मुबारक में सहरी अफ्तारी का वक़्त मुकर्रर होता है, जिसकी वजह से रोज़ेदार में नज़्म ज़ब्त पैदा होता है। रोज़े के दौरान भूख, प्यास और ख़ता और ख्वाहिशात पर काबू पाने से इंसान के अंदर तकवा पैदा होता है। बिल्कुल जब इंसान भूख और प्यास को बर्दाश्त करेगा और कुछ खाना वाना नहीं खाएगा तो उसके अंदर ख्वाहिशात को काबू करने की सलाहियत बढ़ जाएगी। अल्लाह ताला रोज़ेदार के पिछले गुनाहों को माफ़ कर देता है। सबसे बड़ा फ़ायदा रोज़े का ये होता है कि हमारे जो गुनाहों की बख्शिश हो जाती है। माह रमज़ान मुबारक में इबादत करने का अजर कई गुना बढ़ जाता है और इस रमज़ान के महीने में हम जो इबादत करते हैं उसका सवाब हमें दुगना मिलता है। रो, रोज़ा गुनाहों से बचने का बेहतरीन जो है वो ज़रिया है। हमें चाहिए कि हम रोज़ा रमज़ान मुबारक के महीने में तमाम रोज़े रखें, उनका अहतमाम करें, इबादत करें, ज़्यादा से ज़्यादा नेक काम करें, कुरान मजीद की तिलावत करें और जितना हो सके हम इबादत का अहतमाम करें। इससे क्या होगा कि हम दुनिया और हर दोनों में कामयाब होंगे। ठीक है बच्चों, ये थे रोज़े की मुआशरती अहमियत, मुआशरे में इसकी क्या अहमियत है और रोज़े के क्या फ़वाइद हैं, आज हमने इसके बारे में पढ़ा। अब हम इसकी मश्क पर जाते हैं। इसकी मश्क में हमारे पास सवाल है, रोज़े की मुआशरती अहमियत तहरीर करें, रोज़े के फ़ज़ाइल मुख्तसरन बयान करें और रोज़े के फ़वाइद तहरीर करें। जब बच्चों रोज़े की मुआशरती अहमियत का इसमें इसका आंसर ये होगा कि रोज़े की वजह से मुआशरे के अफराद में क़ुव्वत बर्दाश्त, वक़्त की पाबंदी, ग़ीबत से इज्तिनाब और परहेज़गारी के औसाफ़ पैदा होते हैं। ठीक है बच्चों, ये इसका आंसर है रोज़े की मुआशरती अहमियत में। रोज़े के फ़वाइद के अंदर आप कोई से भी तीन से चार फ़वाइद इसके लिख सकते हैं और उसको याद भी कर सकते हैं। इसी तरह रोज़े की फ़ज़ीलत में आप रोज़े की वजह से मुआशरे के तंदुरुस्त लोगों की तकलीफ़ का एहसास पैदा होता है और उनकी मदद का जज़्बा परवान चढ़ता है। रोज़ा रखने से मुआशरे में नेकी और हमदर्दी की फ़िज़ा पैदा होती है। इसका आंसर है। ठीक है बच्चों, इन तमाम इन तीनों क्वेश्चंस के आंसर आपने नोटबुक पर लिखने भी हैं और याद भी करने हैं। उसके अलावा आपने एक्सरसाइज में जो भी दुरुस्त जो आपका इंतखाब और मरूज़ी सवालात हैं वो आपने इस सबक के अंदर से ढूंढ कर लिख लेने हैं। ठीक है बच्चों।